हेलो दोस्तों, uttarakhand की pathshala में आप सभी का स्वागत है। तो देखिए दोस्तों, अपने इस चैनल uttarakhand की pathshala में मैं लेकर आता हूं uttarakhand विषय से संबंधित महत्वपूर्ण टॉपिक्स जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं uttarakhand की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए, जहां पर भी uttarakhand विषय से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसी कड़ी में मैं आज लेकर आया हूं टिहरी रियासत से संबंधित एक संपूर्ण वीडियो, जहां पर हम देखेंगे संपूर्ण प्रश्न उत्तरों के माध्यम से टिहरी रियासत का इतिहास। देखिए यहाँ पर ये एक टेस्ट के माध्यम से होगा और पूरे रियासत से संबंधित प्रश्न और उनके उत्तर इसमें दिए जाएंगे। तो देखिए दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं अपना आज का ये वीडियो टिहरी रियासत का इतिहास, जहां पर देखिए पहला प्रश्न जो हमारा आज का है वो है sudarshn shah एवं ब्रिटिश गढ़वाल के मध्य संधि कब हुई। अर्थात sudarshn shah जो कि टिहरी के पहले राजा थे, पहले नरेश थे टिहरी गढ़वाल के, और ब्रिटिश गढ़वाल अर्थात अंग्रेजों के मध्य कब संधि हुई। तो इसका जो सही आंसर है वो है देखिए इन चार ऑप्शंस में से 1820 में। 1820 में sudarshn shah एवं अंग्रेज़ों के मध्य संधि हुई थी और अंग्रेज़ों ने स्वीकार किया था 4 मार्च 1820 को कि अब sudarshn shah एवं उसके वंशजों का अधिकार रहेगा टिहरी पर, वही शासन करेंगे, वैधानिक अधिकार दे दिया गया था इन्हें। ठीक है, अगला देखिए, अगला जो प्रश्न है वो है कवि सूरत के नाम से कौन सा परमार शासक रचना करता था। ये हो यहाँ पर नाम होना था। तो कवि सूरत किसका मतलब रचना का मतलब जो रचनाएं करना का जो नाम था कवि सूरत था, या कौन कवि सूरत के नाम से रचनाएं करता था। तो इसका जो सही आंसर है पहले परमार जो टिहरी के शासक थे sudarshn shah. ठीक है, वैसे तो इनका क्रम पचपनवा था, लेकिन टिहरी की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ये पहले परमार शासक थे जो टिहरी रियासत में शासन करने वाले। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, अंतिम परमार नरेश हुए। तो अंतिम परमार नरेश कौन माना गया? 60 परमार नरेशों ने कुल शासन किया था, उनमें से अंतिम किसे माना जाता है? तो देखिए जो मानवेंद्र शाह थे टिहरी के अंतिम राजा, उन्हें ही अंतिम परमार शासक कहा जाता है, उत्तरवर्ती परमार। ठीक है, दो भागों में थे परमार, पहले वो जो श्रीनगर और देवलगढ़ पर शासन किया करते थे, चांदपुरगढ़, श्रीनगर और देवलगढ़, और बाद में दूसरे उत्तरवर्ती वही जो टिहरी पर शासन किया करते थे। अगला देखिए, किस शासक ने नरेंद्र नगर से मुनि की रेती तक सड़क का निर्माण किया? तो इनमें से कौन सा शासक था जिसने नरेंद्र नगर से मुनि की रेती तक सड़क का निर्माण किया? तो सही आंसर हो जाएगा देखिए नरेंद्र शाह। नरेंद्र नरेंद्र शाह की राजधानी थी नरेंद्र नगर, तो इसी ने ये सड़क का निर्माण यहाँ पर किया था। देखिए सड़क निर्माण की सबसे पहले शुरुआत की थी प्रताप शाह ने, लेकिन ज़्यादातर सड़कों का विकास हुआ नरेंद्र शाह के समय। अगला प्रश्न है, उत्तरवर्ती टिहरी नरेशों की संख्या थी। तो जो उत्तरवर्ती परमार होते हैं टिहरी रियासत में शासन करने वाले, उनकी संख्या कितनी थी? तो कुल छः वो शासक थे जिन्होंने टिहरी में शासन किया था, पचपनवें से लेकर साठ तक। पचपनवें थे sudarshn shah और साठवें थे मानवेंद्र शाह, बीच में आते हैं भवानी शाह, प्रताप शाह, कीर्ति शाह, नरेंद्र शाह। ठीक है, तो इन छः शासकों ने शासन यहाँ पर किया था। अगला देखिए, रवाई कांड किस नदी तट के तट पर घटित हुआ था? तो एक प्रसिद्ध घटना है रवाई कांड टिहरी रियासत की। टिहरी का जलियांवाला बाग कहा जाता है रवाई कांड को। तो किस नदी के तट पर यह रवाई कांड घटित हुआ था? तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर है वो है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, यमुना के तट पर रवाई कांड हुआ था तिलाड़ी मैदान में। ठीक है, अगला है, परमार शासकों का सबसे बड़ा मंत्री था। तो परमार जो शासक थे उनके जो सबसे सबसे मुख्य मंत्री हुआ करता था, जिसे हम प्रधानमंत्री कहते हैं, वो कौन था या उसे क्या कहते थे? तो मुख्तार उनका सबसे बड़ा मंत्री हुआ करता था परमार शासकों का। ठीक है, अगला है किस शासक ने वनों का ठेका विल्सन को दिया? देखिए सेब की खेती के लिए प्रसिद्ध है विल्सन, फ्रेडरिक विल्सन टिहरी क्षेत्र में। तो किसने इसे वनों का ठेका सबसे पहले दिया था? ये एक वन ठेकेदार था, ठीक है, वनों का वनों को काटने का कार्य करता था। तो इसको वन ठेका जो सबसे पहले दिया था वो दिया था परमार शासक sudarshn shah के शाह ने, और उन्हीं के समय ये टिहरी आया था, ये भी हमें याद रखना है। अगला प्रश्न देखिए, टिहरी में हिवेट संस्कृत विद्यालय की स्थापना किसने की? तो टिहरी में स्थापित हुआ था हिवेट संस्कृत विश्वविद्यालय या विद्यालय, सॉरी विद्यालय। तो उसकी स्थापना करने वाला जो राजा था इन चार ऑप्शंस में से ही उसका सही आंसर है राजा कीर्ति शाह। राजा कीर्ति शाह के समय हिवेट संस्कृत विद्यालय की स्थापना हुई थी टिहरी में, सन था 1909 का। ठीक है, अगला देखिए, किस शासक ने प्रथम बार टिहरी में अस्पताल खुलवाया? तो इनमें से कौन सा वो शासक था जिसके समय प्रथम बार टिहरी में अस्पताल खोला गया? तो इसका सही आंसर है प्रताप शाह। देखिए 1776 में प्रताप शाह ने पहली बार दवाखाना या अस्पताल खोला था टिहरी में। ठीक है, अगला प्रश्न है, देखिए किस शासक ने सर्वप्रथम राजधानी अन्य स्थान पर स्थानांतरित की? मतलब कौन सा वो शासक था जो टिहरी से राजधानी को किसी अन्य दूसरे स्थान पर लेकर गया था? तो इसका जो सही आंसर है वो है प्रताप शाह। देखिए प्रताप शाह ने सत्रह उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ सतहत्तर में अपनी राजधानी का निर्माण करवाया था जलकुर नदी के तट पर, कहाँ? प्रतापनगर में, और यहाँ पर वो राजधानी लेकर गया था। तो पहली बार राजधानी चेंज उसी ने की थी या परिवर्तित उसी ने की थी। अगला है, किस वर्ष से टिहरी का राजनैतिक अधिकार कुमाऊं कमिश्नर को सौंप दिया गया? जो राजनीतिक अधिकार थे टिहरी में ब्रिटिशर्स के या अंग्रेज़ों के, उसे कुमाऊं कमिश्नर को कब सौंपा गया? तो 1842 में एक नियम लाया गया कि अब टिहरी गढ़वाल के जो राजनीतिक अधिकार अंग्रेज़ों के पास हैं उसे कुमाऊं कमिश्नर देखेगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगला प्रश्न है, टिहरी को प्रशासन की सुविधा हेतु कितने थानों में बांटा गया? तो प्रशासन की सुविधा के लिए थानों अर्थात थानों में बांटा गया था। तो टिहरी को चार थानों में बांटा गया था, चार थाने थे टिहरी में या ठाणे जिन्हें हम बोलते हैं, और ये किया था sudarshn shah ने। ये भी आपको याद रखना है कि राजा कौन था, तो राजा था sudarshn shah. ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, किस tihari naresh को राजकाज में रैमजे ने समर्थन दिया था? तो एक tihari naresh ऐसा हुआ जो रैमजे के प्रसाद पर्यंत या रैमजे के मदद से ही राजगद्दी पर बैठा, वहाँ पर शासन कर पाया। तो इसका जो सही आंसर है वो है प्रताप भवानी शाह। देखिए भवानी शाह, sudarshn shah के जो बाद जो राजा बने भवानी शाह, उन्हें बहुत ज़्यादा मतलब दरबारी षड्यंत्रों का सामना करना पड़ा, इसलिए कुमाऊं कमिश्नर रैमजे ने उनकी सहायता की और उसे गद्दी पर बैठने में सहयोग किया। ठीक है, अगला प्रश्न है, नरेंद्र नगर को कब रियासत की राजधानी बनाया गया? तो किस वर्ष नरेंद्र नगर को रियासत की राजधानी बनाया गया था? तो देखिए 1925 में नरेंद्र नगर को रियासत की राजधानी बनाया गया। नरेंद्र शाह ने इसकी स्थापना की थी 1921 में और इसको 1925 में यहाँ पर राजधानी लाई गई थी, ठीक है। ये याद रखना है कि स्थापना 21 में और लाई गई 25 में। किस टिहरी नरेश को कलाविदों का शिरोमणि कहा जाता है? तो कलाविद जिसके दरबार में रहते होंगे उसे ही कहा गया होगा, जो कलाकारों को आश्रय देता होगा। तो इसका जो सही आंसर है वह है sudarshn shah. sudarshn shah को ही कहा जाता है कलाविदों का शिरोमणि, ठीक है। अगला प्रश्न देखिए, सुदर्शन द्वारा द्वारा निर्मित टिहरी दरबार की स्थापना कब हुई? तो sudarshn shah ने टिहरी में राजधानी स्थापित की और इसके लिए जरूरी था कि वहाँ पर एक राजमहल भी हो। तो इस राजमहल का निर्माण यहाँ पर टिहरी में कराया था sudarshn shah ने 1848 में, ठीक है। 1848 में टिहरी दरबार का यहाँ पर निर्माण कराया, जिसे बाद में पुराना दरबार कहा गया, ठीक है। अगला प्रश्न, रवाई कांड के संबंध में किस संपादक को एक वर्ष की सजा हुई? तो रवाई जो कांड हुआ था तिलाड़ी मैदान में, उसकी खबर को छापने छापने के जुर्म में एक व्यक्ति को एक साल की सजा हुई थी। वो संपादक थे जिन पर चक्रधर जुयाल ने केस कर दिया था। तो इसका जो सही आंसर है वो है विशंबर दत्त चंदोला और इनका जो पत्र था वो था गढ़वाली। इन्होंने गढ़वाली में इस घटना की निंदा की, जिस कारण इन्हें एक वर्ष का कारावास हुआ एवं जुर्माना इन पर लगाया गया था विशंबर दत्त चंदोला पर। तो ये महत्वपूर्ण प्रश्न हो सकता है। अगला है, किस शासक ने सिंहासन पर बैठने पर उत्तराधिकार का युद्ध हुआ? मतलब कौन सा वो शासक था जो सिंहासन पर बैठा और इसके कारण उसको उत्तराधिकार युद्ध का सामना करना पड़ा? तो इसका सही आंसर है भवानी शाह। मैंने कहा था भवानी शाह को दरबारी षड्यंत्रों से जूझना पड़ा, जिस कारण रैमजे ने उसकी सहायता की थी। तो यही वो था जो उत्तराधिकार युद्ध से जूझा था। इसका एक भाई था, मतलब सौतेला भाई, जिसका नाम था क्या, चचेरा भाई था शायद, शेर शाह। शेर शाह के षड्यंत्र देखने को मिले थे और रैमजे ने शेर शाह को कैद करके देहरादून में डाल दिया था और भवानी शाह को गद्दी पर बैठाया था। तो ठीक है, आगे देखो, अगला है प्रताप नगर की स्थापना कब हुई? तो इस पर बात कर चुके हैं। प्रताप नगर जो कि प्रताप शाह ने जलकुर नदी के तट पर बसा एक राजधानी क्षेत्र था, तो वो था 1877 में, ठीक है। अगला देखिए, किस शासक ने टिहरी में खेण और घी कर को समाप्त किया था? तो खेण अर्थात होता है बेगार कर, कुली बेगार की तरह, और घी कर मतलब दुधारू पशुओं पर या लिया जाने वाला कर, ठीक है। तो इस कर को समाप्त करने वाला व्यक्ति कौन था? तो प्रताप शाह वही व्यक्ति थे जिन्होंने अपनी बीवी के प्रभाव में आकर, ठीक है, ये कार्य किया था। रानी जो गुलेरिया थी उनके प्रभाव में आकर खेण और घी कर समाप्त किए थे, ठीक है। पाला बिसाऊ करबिनी के समय समाप्त हुआ था टिहरी में, ठीक है। अगला है, टिहरी में बाल सभा की स्थापना कब हुई? तो टिहरी में बाल सभा की स्थापना हुई थी 1935 में। सत्य प्रसाद रतूड़ी ने ये स्थापना यहाँ पर की थी, सत्य प्रसाद रतूड़ी, ठीक है। इन्होंने ये स्थापना यहाँ पर की थी, किसकी? बाल सभा की। और इसकी स्थापना की गई थी युवाओं में स्वतंत्रता आंदोलन की आग जलाने के लिए, अलग जलाने के लिए बाल सभा की स्थापना हुई थी 1935 में टिहरी में, सकलाना क्षेत्र में, ठीक है। अगला है, किस शासक ने देवप्रयाग में संस्कृत विद्यालय की स्थापना की थी? तो इन चार में से कौन सा वो सही आंसर है जिस शासक ने देवप्रयाग में संस्कृत विश्वविद्यालय या विद्यालय की स्थापना की थी? तो इसका सही आंसर है भवानी शाह। देखिए भवानी शाह ने देवप्रयाग में संस्कृत एवं हिंदी विद्यालय की स्थापना की थी। अगला है, गढ़देश सेवा संघ की स्थापना कब हुई? तो टिहरी में नागरिक अधिकारों की मांग के लिए या सुशासन लाने के लिए इस संघ की स्थापना हुई थी टिहरी के लोगों के द्वारा। तो गढ़देश सेवा संघ की स्थापना हुई थी 1936 में दिल्ली में, और इसका नाम उन्नीस अठारह सौ अड़तीस सॉरी उन्नीस सौ अड़तीस होना था, उन्नीस सौ अड़तीस में कर दिया गया क्या, हिमालय सेवा संघ, जबकि इसका नाम जबकि इसकी स्थापना हुई थी 1936 में। ठीक है, अगला देखिए, टिहरी में वन विभाग की स्थापना किसके समय हुई? तो देखिए टिहरी में वन विभाग की स्थापना हुई थी एक मई अठारह सौ पिचासी को, और ये सन आता है प्रताप शाह का, तो प्रताप शाह के समय स्थापना हुई होगी टिहरी में वन विभाग की। ठीक है, अगला देखिए, मूरक्राफ्ट ने किसके समय टिहरी की यात्रा की? तो एक विदेशी यात्री टिहरी आया था जिसका नाम था मूरक्राफ्ट। यह व्यक्ति किसके समय टिहरी आया था? तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है मूरक्राफ्ट sudarshn shah के समय टिहरी आया। इसने टिहरी का जिक्र यहाँ पर किया, राजा की जो दरिद्रता है उसका जिक्र इसने यहाँ पर किया था, इसलिए प्रसिद्ध है मूरक्राफ्ट। ठीक है, और ये जिनकी यात्रा की थी 1820 में, तो अठारह अठारह सौ बीस की यात्रा है sudarshn shah के समय मूरक्राफ्ट की। ठीक है, अगला देखिए, tihari riyasat का पहला भूमि बंदोबस्त कब हुआ? तो देखिए भूमि बंदोबस्तों की बात करें तो tihari riyasat में कुल पांच भूमि बंदोबस्त हुए थे। उनमें जो पहला भूमि बंदोबस्त हुआ था वो हुआ था 1823 में sudarshn shah के समय, और अंतिम हुआ था 1923 में नरेंद्र शाह के समय। ठीक है, इसके बाद एक भवानी शाह के समय हुआ, एक प्रताप शाह के समय हुआ। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला देखिए, महाराजा sudarshn shah का परमार शासकों में क्रम क्या था? तो जो परमार शासक हुए कुल, उनमें महाराजा sudarshn shah का क्रम क्या था, जो टिहरी की स्थापना जिन्होंने की थी, तो उनका क्रम था इन सभी में पचपनवा। देखिए पचपनवें परमार थे। इनसे पहले चौवन जो परमार शासक थे वो पूर्ववर्ती परमार शासक थे जिन्होंने चांदपुरगढ़, देवलगढ़ एवं श्रीनगर में शासन किया था। ठीक है, प्रद्युमन शाह इनके अंतिम चौवनवें राजा थे जिन्होंने श्रीनगर में शासन किया था। अगला प्रश्न है, रवाई क्षेत्र को कब tihari riyasat में शामिल किया गया? तो उत्तरकाशी में आज स्थित क्षेत्र है रवाई, तो इस रवाई क्षेत्र को कब tihari riyasat का हिस्सा बनाया गया था? तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर है ऑप्शंस में से, तो वो होगा देखिए रवाई क्षेत्र को tihari riyasat का हिस्सा बनाया गया था 1924 में, उन्नीस सॉरी एटीन, यहाँ पर होना था 1824, 1824 में इसे बनाया गया था हिस्सा। ठीक है, <clears throat> अगला देखिए, स्वामी रामतीर्थ किस नरेश के समय टिहरी आए? तो जो स्वामी रामतीर्थ थे वो किस नरेश के समय टिहरी आए थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है राजा कीर्ति शाह। राजा कीर्ति शाह बहुत ही प्रभावित थे स्वामी रामतीर्थ से, और उन्हीं के समय स्वामी रामतीर्थ कीर्ति क्या टिहरी आए थे। अगला है, टिहरी में घंटाघर की स्थापना किसने करवाई? तो किस राजा ने टिहरी में घंटाघर की स्थापना करवाई थी? तो देखिए महारानी विक्टोरिया जो ब्रिटेन की रानी थी, उनकी पिचहत्तरवीं वर्षगांठ थी सिंहासन हासिल करने की या राजारोहण की। तो इस उपलक्ष्य में कीर्ति शाह ने, ठीक है, जो नरेश थे कीर्ति शाह, उन्होंने अठारह अट्ठानवे में यहाँ पर क्या घंटाघर की स्थापना की थी। अगला है, टिहरी में वन विभाग की स्थापना कब हुई? तो इसके बारे में पहले बात कर चुके हैं। एक मई अठारह सौ पिचासी को टिहरी में वन विभाग की स्थापना हुई। टिहरी में प्रथम कन्या पाठशाला की स्थापना किस नरेश ने की थी? तो जो कन्या पाठशाला की स्थापना टिहरी में हुई थी वो हुई थी कीर्ति शाह के समय, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगला देखिए, किस नरेश को दाता ज्ञाता सूरमा भी कहा जाता है? एक उपाधि है ये दाता ज्ञाता सूरमा। तो किस टिहरी नरेश को ये उपाधि दी जाती है? तो ये दी जाती है उसी नरेश को जिसे कलाविदों का शिरोमणि कहा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा sudarshn shah. sudarshn shah को ही दाता ज्ञाता सूरमा कहा गया है। अगला है, वादी से शुल्क लेने की प्रथा की शुरुआत किसने की? तो जब न्यायालय में जो वादी होता है, जो अपना केस दायर करता है, उससे शुल्क लेने की प्रथा किसने शुरू की थी केस या न्याय व्यवस्था को आगे चलाने के लिए? तो sudarshn shah ने ये व्यवस्था की थी अगर अगर किसी आपको न्याय चाहिए तो आपको शुल्क देना पड़ेगा न्यायालय में। और देखिए जो टिकट स्टाम्प होते हैं, जो टिकट लगते हैं फीस के, टिकट फीस स्टाम्प जो होते हैं, उसकी शुरुआत की थी प्रताप शाह ने। याद रखना, प्रताप शाह ने टिकटों की शुरुआत की थी कोर्ट में या न्यायालय में, ठीक है। अगला देखिए, टिहरी में सर्वधर्म सम्मेलन का आयोजन किस राजा ने किया था या किसके समय हुआ था? तो सर्वधर्म सम्मेलन जो राम तीर्थ, स्वामी राम तीर्थ की अध्यक्षता में हुआ था, तो किसने ये करवाया होगा? तो इसका जो सही आंसर है राजा कीर्ति शाह, ठीक है, राजा कीर्ति शाह के समय ही ये हुआ था। अगला है, टिहरी रियासत में कुल कितने भूमि बंदोबस्त हुए? तो जो टिहरी रियासत थी उसमें कुल कितने भूमि बंदोबस्त हुए थे? तो इसका जो सही आंसर हम पहले कह चुके हैं, पाँच कुल भूमि बंदोबस्त टिहरी रियासत में हुए थे, ठीक है, पाँच भूमि बंदोबस्त। अगला देखिए, बद्री सिंह असवाल के नेतृत्व में सकलाना का विद्रोह कब हुआ? तो बद्री सिंह जो असवाल था उसका वो एक विद्रोह का नेता था जिसने तिहाड़ देने से बंद कर दिया था, तिहाड़ देने से मना कर दिया था। तिहाड़ का अर्थ होता है जो उपज होती है उसका तीसरा हिस्सा कर के रूप में। तो कब ये आंदोलन यहाँ पर हुआ था? तो 1851 में बद्री सिंह असवाल के नेतृत्व में सकलाना के लोगों ने तिहाड़ देना बंद कर दिया था, ठीक है, ये है। अब देखिए अगला प्रश्न देखिए, दिल्ली में किस वर्ष अखिल पर्वतीय सम्मेलन हुआ था? तो देखिए दिल्ली में एक सम्मेलन हुआ था गढ़वाल क्षेत्रों के विकास के लिए या पर्वतीय क्षेत्रों के विकास के लिए या उनकी रूपरेखा तय करने के लिए। तो ये हुआ था 1938 में और ये प्रसिद्ध इसलिए है कि इसमें शिरकत की थी बद्रीदत्त पांडे, जिन्हें हम कुमाऊं केसरी कहते हैं, और श्रीदेव सुमन। श्रीदेव सुमन और बद्रीदत्त पांडे ने इसमें भाग लिया था, ठीक है। अगला देखिए, टिहरी रियासत में पुलिस विभाग की स्थापना किस शासक के समय हुई? तो जो टिहरी रियासत थी वहाँ पर पुलिस विभाग की स्थापना की गई थी। तो किस शासक के समय यहाँ पर पुलिस विभाग की स्थापना टिहरी में हुई थी? तो इसका जो सही आंसर है, टिहरी में पुलिस विभाग की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी प्रताप शाह के समय, ठीक है, याद रखना है आपको। अगला है, रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कहाँ हुई थी? तो टिहरी में रेड क्रॉस सोसाइटी की जो सोसाइटी की जो स्थापना हुई थी वो हुई थी नरेंद्र नगर टिहरी में, ठीक है। रेड क्रॉस सोसाइटी जो कि युद्ध के समय क्या करती है, सेना घायल सैनिकों के उपचार उपचार हेतु कार्य करती है, मेडिकल से संबंधित ये एक सेवा है, ठीक है।
अगला देखिए, टिहरी राज्य में हाई कोर्ट की स्थापना कब हुई? तो टिहरी में जो हाई कोर्ट की स्थापना हुई थी वो हुई थी 1938 में। 1938 में नरेंद्र शाह के द्वारा टिहरी में हाई कोर्ट की स्थापना की गई थी। ठीक है, अगला है श्रीदेव सुमन की हत्या कब हुई? तो टिहरी में देखिए राजशाही के प्रकोप के कारण श्रीदेव सुमन की यहाँ पर हत्या हो गई थी, उनकी मृत्यु हो गई थी राजशाही के अत्याचारों के कारण। तो इसका जो सही आंसर है 25 जुलाई 1944 को श्रीदेव सुमन की हत्या यहाँ पर हो गई थी। ठीक है, टिहरी में। अगला देखिए, टिहरी राज्य प्रजामंडल की स्थापना कब हुई? तो टिहरी राज्य जो प्रजामंडल था, जो टिहरी के हक के लिए कार्य करता था, टिहरी के नागरिक अधिकारों के लिए कार्य करता था, उसकी स्थापना देखिए 23 जनवरी उन्नीस सौ उनचालीस को हुई थी देहरादून के चुक्खूवाला मोहल्ले में। ठीक है, अगला है टिहरी रियासत में कुल कितने परमार शासकों ने शासन किया? तो टिहरी रियासत की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कुल 60 परमार शासकों ने नहीं बल्कि कुल 6 परमार शासकों ने शासन किया था। 60 नहीं, 60 परमार शासक थे, जबकि टिहरी रियासत में कुल 6 ही परमार शासक थे। ठीक है, अगला है ढंडक का अर्थ था। तो ढंडक का अर्थ क्या था टिहरी रियासत में? तो टिहरी रियासत के आंदोलनों को देखिए ढंडक कहा जाता था, ढंडक, ठीक है, आंदोलनों को। अगला है श्रीदेव सुमन अंतिम बार कुल कितने दिवस के लिए जेल में बंद रहे? तो जो श्रीदेव सुमन थे उन्हें जेल में डाल दिया गया था, वहीं पर आमरण अनशन के द्वारा उनकी मृत्यु हुई थी और मतलब जेल के कर्मचारियों के अत्याचारों के द्वारा। तो कुल 209 दिन तक ये जेल में रहे थे और उनमें से चौरासी दिनों ने क्या किया था, भूख हड़ताल किया था अंतिम रूप से। ठीक है, अगला देखिए टिहरी में मामला था। तो टिहरी में मामला क्या था या किसे मामला कहते थे? तो टिहरी में जो भूमि कर है उसे मामला कहा जाता था। ठीक है, अब अगला देखिए प्रताप शाह ने टिहरी को कितने परगनों में बांटा? तो देखिए बात है 1877 की, 73 की। इस समय प्रताप शाह ने तीसरा भूमि बंदोबस्त करवाया था टिहरी का, और इस तीसरे भूमि बंदोबस्त में उन्होंने टिहरी को 22 परगनों में बांटा एवं जूला पैमाइश नामक एक क्या भू व्यवस्था लागू की थी, जूला पैमाइश नामक भू व्यवस्था, ठीक है, लागू की थी और 22 भागों में बांटा था। तो ये हमें याद रखना है। किस tihari naresh के समय बासर ढंडक हुआ था? तो बासर एक ढंडक है, तो किस tihari naresh के समय ये बासर ढंडक हुआ था? तो प्रताप शाह के समय बासर ढंडक हुआ था, जिसमें बासर की एक महिला को पाला बसाओ टैक्स के देवा देने के एवज में रसीद नहीं दी गई थी और लक्ष्मू कठैत ने इसके लिए राजा से बहुत ही राजा के कर्मचारियों से झगड़ा किया था लक्ष्मू कठैत ने, और उनकी शिकायत अंग्रेजों के पास की थी। ठीक है, तो इसलिए ये बासर जो ढंडक हुआ था वो प्रताप शाह के समय हुआ, क्योंकि वो औरत बासर की थी। अगला देखिए टिहरी दरबार में शांति रक्षा कानून कब पास हुआ? देखिए टिहरी नरेश जब परेशान हो गए थे जनता के आंदोलनों से, तो उन्होंने यहाँ पर शांति रक्षा कानून पास किया। जैसा कि धारा 144 होती है उस तरह का एक कानून था ये। तो 1947 में ये हुआ था जब देश आज़ाद हो रहा था, ठीक है, 1947 में। अगला है टिहरी में विधानसभा का प्रथम चुनाव कब हुआ? तो देखिए टिहरी में पृथक विधानसभा बनाई गई थी। यहाँ पर प्रजातंत्र को जो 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 वो था क्या टिहरी राज्य प्रजामंडल, उसको सरकार बनाने का न्योता दिया गया था। तो यहाँ उसने यहाँ पर चुनाव करवाए अंतरिम सरकार ने। तो 12 अगस्त 1948 को टिहरी में वयस्क मताधिकार के आधार पर चुनाव हुए थे, ठीक है। अगला देखिए, टिहरी और ब्रिटिश कुमाऊं के मध्य सीमा थी। तो जो टिहरी और ब्रिटिश कुमाऊं था उसके मध्य सीमा क्या थी, कौन सी नदी सीमा बनाती थी? तो इसका जो सही आंसर है अलकनंदा। अलकनंदा नदी जो थी वो टिहरी एवं tihari riyasat एवं ब्रिटिश गढ़वाल के मध्य सीमा बनाती थी, ठीक है। अगला देखिए, किस वर्ष ब्रिटिश सरकार ने टिहरी पर परमारों के वंशजों का वैधानिक अधिकार स्वीकार किया? तो पहले प्रश्न में हम देख चुके हैं कि 1820 में परमार शासकों का टिहरी पर जो एकाधिकार होता है और वंशजों का जो अधिकार होता है उसे स्वीकार किया गया था ब्रिटिश सरकार द्वारा उन्नीस सौ अठारह सौ बीस में, जब sudarshn shah और इनके मध्य संधि हुई थी। अगला देखिए, टिहरी में अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत किसके समय हुई? तो एक स्कूल की स्थापना हुई थी प्रताप नगर में प्रताप शाह के द्वारा, इसे हम प्रताप पाठशाला कहते हैं। उसमें प्रताप शाह ने अंग्रेजी शिक्षा की शुरुआत की थी। बाद में इस प्रताप शाह पाठशाला, प्रताप पाठशाला को प्रताप इंटर कॉलेज बनाया था कीर्ति शाह ने, और इसे ही intermediate college sorry high school बनाया था कीर्ति शाह ने, और इंटरमीडिएट कॉलेज बनाया था नरेंद्र शाह ने, ठीक है। अगला देखिए, अगर प्रश्न आया कि प्रताप हाई स्कूल की स्थापना किसने की थी, तो आंसर होगा कीर्ति शाह, ठीक है। अंग्रेजों ने किस शासक को नाइट कमांडर की उपाधि दी थी? तो अंग्रेजों ने एक शासक को नाइट कमांडर की उपाधि भी दी थी, तो इसका जो सही आंसर है वह है कीर्ति शाह। बहुत ही पसंदीदा रहे अंग्रेजों के कीर्ति शाह, तो इसलिए बहुत सारी उपाधियाँ इनको प्राप्त थी। अगला है, किस टिहरी नरेश ने आधुनिक वैधशाला का निर्माण कराया था? तो कौन सा वो टिहरी नरेश था जिसने टिहरी में आधुनिक वैधशाला का निर्माण कराया था, नए नए यंत्र यहाँ पर स्थापित किए थे? तो इसका जो सही आंसर है वो है option number B Kirti Shah, ठीक है। अगला है, रवाई का किस शासक के काल की घटना, रवाई कांड होना था, रवाई कांड है जो वो किस शासक के काल की घटना है? तो रवाई जो कांड है वो घटना है अठारह सौ उन्नीस सौ तीस की, और 1930 का ये समय होता था नरेंद्र शाह का, तो नरेंद्र शाह के काल की घटना है रवाई कांड, जहाँ पर चक्रधर जुयाल ने निहत्थी जनता पर गोलियां चलवा दी थी, ठीक है। अगला है, जूला पैमाइश किस शासक के भूमि बंदोबस्त से संबंधित है? तो मैंने बात कर चुका हूँ कि 1873 में जूला पैमाइश की थी प्रताप शाह ने, जहाँ पर 22 परगनों में बांट दिया था tihari riyasat को। अगला है, टिहरी में कैंपबेल बोर्डिंग हाउस की स्थापना किस वर्ष हुई, किसके समय हुई? तो कीर्ति शाह के समय टिहरी में कैंपबेल बोर्डिंग हाउस की स्थापना हुई थी, जो कि स्कूल से संबंधित था, शिक्षा से। अगला है, टिहरी राज, टिहरी राज्य में तिहाड़ क्या था? तो मैं बता चुका हूँ कि टिहरी राज्य में तिहाड़ था।
टिहरी राज्य में तिहाड़ था एक सैन कर, देखिए जो कि उपज का तीसरा हिस्सा हुआ करता था। अगला है टिहरी की राशि क्या थी? तो टिहरी राज्य की एक राशि भी तय की गई थी टिहरी शहर की, जब इसकी स्थापना हुई थी तो सिंह इस राशि का शहर था टिहरी, सिंह राशि का शहर था टिहरी। ठीक है, अगला है टिहरी किस स्थान के समीप बसाई गई थी? तो टिहरी बसाई गई थी इन चार ऑप्शंस में से ऑप्शन नंबर एक गणेश प्रयाग के समीप, जहां पर भागीरथी, भिलंगना एवं घृत गंगा इन तीन नदियों का संगम होता है। घृत गंगा, घृत गंगा का संगम यहाँ पर होता है। ठीक है, अगला देखिए टिहरी में कृषि बैंक की स्थापना किसके समय हुई? तो टिहरी में जो कृषि बैंक की स्थापना हुई थी वो हुई थी देखिए राजा नरेंद्र शाह, सॉरी राजा कीर्ति शाह के समय। इसका सही आंसर है राजा कीर्ति शाह। ठीक है, अगला देखिए नरेंद्र नगर से पुरानी टिहरी तक सड़क मार्ग का निर्माण करवाया था। तो मैंने कहा था नरेंद्र नगर से सब सड़क मार्ग का निर्माण जहाँ तक की भी कराया वो कराया था राजा नरेंद्र शाह ने, और सर्वाधिक शुरुआत सड़क सड़क मार्गों का निर्माण भी किया था नरेंद्र शाह ने, जबकि शुरुआत की थी प्रताप शाह ने। अगला देखिए sudarshn shah ने सभासार रचना कितने खंडों में लिखी? तो sudarshn shah की एक रचना है सभासार, जो कि सात खंडों में लिखी गई है, तो ये आपको याद रखना है। और कवि सूरत नाम से कविताएं लिखता था sudarshn shah. अगला है महारानी गुलेरिया किस शासक की संरक्षिका है? तो जो महारानी गुलेरिया है वो किस शासक की संरक्षिका रही थी? तो वो रही थी कीर्ति शाह की संरक्षिका, कीर्ति शाह की माँ थी वो, और उनके संरक उनकी संरक्षिका रही थी जब वो बच्चे थे। ठीक है, अगला है टिहरी में प्रताप हाई स्कूल की स्थापना किसने की? तो ये प्रश्न मैं पहले आपको बता चुका हूँ इसका उत्तर। टिहरी में जो प्रताप पाठशाला है उसका स्थापना की थी प्रताप शाह ने, और उसे हाई स्कूल बनाया था कीर्ति शाह ने। ठीक है, अगला देखिए, अगला प्रश्न होगा रवाई कांड में किस व्यक्ति ने किस व्यक्ति के द्वारा गोलियां चलाई गई थी? तो इसके बारे में बात कर चुका हूँ। रवाई जो कांड था उसमें चक्रधर जुयाल द्वारा गोलियां चलाई गई थी। जो चक्रधर जुयाल था उसने निहत्थी जनता पर यहाँ पर गोलियां चलवाई थी तीस मई उन्नीस सौ तीस को, रवाई कांड। इसके बाद देखिए टिहरी में लक्ष्मू कठैत की हत्या किसके काल की घटना है? तो मैंने कहा था बासर ढंडक हुआ था प्रताप शाह के समय में, तो इसी के बाद मारा गया था लक्ष्मू कठैत को, तो वो समय था प्रताप शाह का। तो लक्ष्मू कठैत की जो हत्या थी वो प्रताप शाह के समय हुई थी। तो दोस्तों ये थे हमारे आज टिहरी रियासत से संबंधित प्रश्न, बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न थे। अगर आज इसमें से आपको कुछ प्रश्न नहीं आते होंगे तो उन्हें नोट कर लीजिएगा, जो अगर सब आते होंगे तो बहुत अच्छी बात है। पढ़ने के बाद देखिए प्रश्नों के माध्यम से आप आप अपने नॉलेज को चेक कर सकते हैं। दोस्तों जुड़े रहिए हमारे साथ uttarakhand की pathshala के साथ। धन्यवाद।